आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
शहर में लगातार कोरोना वायरस के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है तो वहीं दूसरी ओर शहर में अभी भी पुलिस लोगों को सोशल डिस्टेंस को समझाने में जुटी है। लेकिन तमाम प्रयासों के बावजूद भी कुछ लोग ऐसे हैं जो सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। ताज़ा मामला बीओआई बैंक और एसबीआई बैंक का है, जहां पर लोग राहत राशि निकालने के लिए सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब ही भूल गए।
आगरा में जहां एक ओर पुलिस प्रशासन लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने में जी जान से जुटा है, वहीं दूसरी ओर शहर के काफी लोग कभी राशन तो कभी बैंक खातों से राहत राशि निकालने को लेकर लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग के नियम को ताक पर रखने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं।
अब रोज़ाना हम लोगों का यही प्रयास रहता है कि लोगों को इस बात की समझ आए कि थोड़ा सा अपने ऊपर नियंत्रण रखें और कम में ही थोड़ा सा करने की कोशिश करें। और यही बार बार भी समझाया जा रहा है कि अनावश्यक किसी काम से घरों से बाहर ना निकलें, अपने घर के अंदर बने रहें, क्योंकि जितना ही हम लोग अपने घर के अंदर रहेंगे और एक दूसरे से दूरी बना के रखेंगे, उतना ही हम सुरक्षित होंगे। और ख़ुद से आत्मनियंत्रण करने की इस समय बहुत आवश्यकता है सभी लोगों को।
ऐसे में पुलिस अधिकारी सीओ लोहामंडी का इस मामले में कहना है कि जिस तरह देश और शहर में हालात हैं वे काफी चिंताजनक हैं और सभी शहरवासियों को इन हालातों को समझने की जरूरत है। पुलिस को जरा भी अच्छा नहीं लगता कि वह लोगों पर सख्ती करे, लेकिन लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग और लॉकडाउन का पालन करना होगा।
मैं यही अपील करना चाहूँगी कि लोग हम लोगों का सहयोग करें और ख़ुद से ही इस चीज़ को इंश्योर करें कि वे और उनके परिवार के लोग अनावश्यक घरों से बाहर ना निकलें, अपने घर के अंदर रहें और थोड़ा सा अपने ऊपर नियंत्रण रखें।
क्या मैम हर चीज़ के लिए पुलिस को सख्ती करना अच्छा लगता है?
बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। हम लोग कभी नहीं चाहते हैं कि पब्लिक के साथ किसी भी प्रकार की सख्ती की जाए। लोग अपने स्वयं से ही समझदारी का परिचय दें, लेकिन जहाँ पे लोग नहीं समझते वहाँ जो भी विधिक तरीका है उनको समझाने का, वो हम लोग ज़रूर करें।
कोरोना का संक्रमण साइकिल बनाता है और आदमी से आदमी में फैलता है, इसलिए अब जरूरत है तो लोगों को अनुशासन में रहते हुए अपने घरों में रहने की, साथ ही साथ डॉक्टर, पुलिस और प्रशासन का सहयोग करने की भी दरकार है। सरकार और जिला प्रशासन द्वारा ये सुनिश्चित किया गया है कि सभी शहरवासियों तक राशन और दवाइयां पहुंचाई जाएंगी, जिसको लेकर जिला प्रशासन ने 112 और 1076 नंबर भी जारी कर दिया है, जिसके माध्यम से आवश्यकता पड़ने पर किसी भी व्यक्ति को सभी प्रकार की संभव मदद पहुँचाई जा सकती है। Anil Kumar, C news, Agra.